भाई और भेणों, आपके जार्खन की नई पहचान बनने जा रही हैं, कि ये वो राच्चे है जो गरीब और जनल जातिये समुदाई के हितों की बड़ी योजनाओं का एक प्रकार से लॉंचिंग पहड़ा है यानि जब देश में इस बात की चर्चा होगी, कि गरीबों से जुड़ी बड़ी योजनाएं की सराच्चे से शुरू हुई, तो उसमें जार्खन का नाम सबसे जादा चर्चा में आएगा यही जार्खन से दुनिया की सबसे बड़ी फेल्ट एशॉरंस कीम आईश्मान भारत की शुरुआत हुई, और आज देश के लाखों लोग, जो पैसों के अभाओं में इलाज नहीं करवा पाते थे, उनका इलाज हुआ है, वो आशिरवाद बरसा रहे हैं, वो आशिरवाद जार्खन को भी पहुंच रहे हैं, आज पूरे देश के करोड़ों किसानों को पैंशन सुनिस्चित करने वाली प्रदान मंत्री किसान मानधन योजरा, इसकी शुरुआ इस जार्खन की बिर्शा मुंडा की दर्थी से इसका प्रारंब हो रहा है, इतना ही नहीं, देश के करोड़ों, व्यापारियों और स्वरोजगारियों के लिए राष्ट्रिय, पैंशन, योजना की शुरुआद भी जार्खन से हो रही हैं, मैं इस महान धर्थी से देश भर के किसानों और व्यापारियों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ, क्याने हमने कभी देश के असंगठित कामदारों को पैंशन की योजना थी, बाद में किसानों के लिए पैंशन ही हो दना, उसके बाद व्यापारी और फोरोज़ारी के लिए पैंशन ही हो दना, अन्य एक प्रकार से, देश को बनाने में जिनकी बहुत बड़ी भूमी का है, ऐसे समाज के सभी वर्गों को बुढ़ा पे मैं मुसीबत में जीना न पड़े, उसकी गारंटी ये पैंशन योजना लेकर के आईए। साथियों, आज मुझे साहिद गर्ज मल्ती मॉडल टर्मिनल का उद्गाडन करने का सौभाग्य भी मिला। और हमारे मंत्री स्रिमान मंसुद मान्रविया जी वहाँ बैठे हैं, सांथाल परगना के बहुत लोग भी आज इस पड़े महत्वपुन अउसर के वहाँ साक्षी बने हैं, और ये प्रोजेक्ट सिर्फ जारखंड का नहीं, ये हिंदुस्तान को भी और दुनिया को भी जारखंड की नई पहचान देने वादा है। ये फिर एक और प्रोजेक्ट नहीं, बलकि इस पूरे छेत्र को परिवहन का नया विकल्प दे रहा है। ये टर्मिनल नेशनल वाटर वे वन खल्दिया बनारस जलमार्ग विकास परियोजना का एक एहन हिस्सा है। ये जलमार्ग जारखंड को पूरे देश से भी नहीं, बलकि विदेश से भी जोड़ेगा। इसके माध्यम से जारखंड के लोगों के लिए विकास की अपार संभावनाएं खुलने वाली है। इस संद्रमिनल से यहां के आदिवाची भाई बहनों को, यहां के किसानों को, अपने उत्पार अब पूरे देश के बाजारों में और आसानी से पहुँच पाने में सुभीदा होगी। इसी तरह जलमार्ग के कारण उत्तर भारत से जारखंड समेख, पुर्वत्तर के नौर्टिस के राज्य, आसान, नागालें, मिजोरां, मेगालें, इन सम राज्यों तक, अब जारखंड का जो पैदावर है, वहो वहां तक पहुचना सरल हो जाएगे। ये तर्मिनल रोजगार के नए आउसर भी तैयार करेगा। प्रगति की द्रस्टी से देखें, या परियावरान की द्रस्टी से, ये जलमार्क बहुत ही लाबकारी सिद्ध होगा। और रोड से जो सामान जाता है उसको जितना खर्चा होता है, पानी के मार से जब जाता है, तो खर्चा बहुत कम हो जाता है। इसका लाब भी हर उपादक को, हर व्यापारी को, हर खरिदार को मिलेगा।